योगी सरकार के सामने गिड़गडाया अतीक एहमत बोला हमारा परिवार बरबाद हो गया है माफिया अतीक एहमत की माफिया गिरी अब खत्म हो चुकी है और ऐसा हम नहीं कह रहें बलकि ऐसा कहना है खुद अतीक एहमत का उमेश पाल हत्याकांड में उसे गुजरात की साबरमती जेल से यूपी लाए गया है कोर्ट में अतीक और उसके भाई अश्रफ की पेशी होनी है निश्यत तोर पर आने वाले वक्त में माफिया अतीक की मुश्किले बढ़नी तै है लेकिन इसी बीच अतीक ने मीडिया के सामने साफ शब्दों में कह दिया कि अब हमारा परिवार बरबाद हो चुका है पूरे परिवार को मिट्टी में मिला दिया गया है अतीक के चेहरे पर दिखाई दे रहा ये खौफ साफ बता रहा है कि योगी सरकार में इनका हाल कितना बेखाल को क्या है अतीक एमत के खिलाफ योगी सरकार और यूपी पुलिस ने मोर्चा खोला हुआ है जिन कड़क तेवरों के साथ योगी ने सदन में कहा था कि माफियाओं को मिट्टी में मिला दूँगा उसी तेवर के साथ अतीक और उसके परिवार को मिट्टी में मिलाने का काम किया जा रहा है हैरानी की बात ये है कि खुद अतीक भी अब योगी का लोहा मान चुका है तभी तो जब उसे दुबारा प्रियागराज लाए गया तो इस दौरान मीडिया के सवालों के जवाब देते हुए उसने कहा कि अब इतना मिट्टी में मिला दिया गया है और कितना मिलाए जाएगा हमको रगड़ा जा रहा है हमारा परिवार पूरी तरह से बरबाद हो गया हमारा परिवार पूरी तरह से बरबाद हो गया कि अब तो खाली रगड़ा जा रहा है किस लिए अब तो परिवार करा रहा है क्या कहना है अतीक की बातों से साफ लग रहा है कि वो इस वक्त बहुत डरा हुआ है इसलिए कभी मीडिया का शुक्रिया करता हुआ नजर आता है तो कभी योगी के सामने गिड़गडाता हुआ नजर आता है अतीक और उसके परिवार पर ये ताबर तोड़ आक्शन योगी के उस बयान के बात से लिए जा रहे है जिसमें उन्होंने सदन में सामने बैठे अखिलेश को ललकारा था और कहा था कि किसी गलत फहमी में ना रहे अतीक जैसे मांप्या को मिट्टी में मिला दिया था आप सारे अप्राजियों को पालेंगे उनको मालयार्पड करेंगे और उसके बाद तमासा बनाते हैं आप लोग एक तरफ अपरादियों को प्रस्रा देंगे उन्हें गले का हार बनाएंगे और दूसरी करद फिर दोसरों पर भी करेंगे मैं उन्हीं पर आ रहा हूँ उन्हीं पर आ रहा हूँ उन्हीं बातों पे चर्चा करने के लिए आरो हमारी बार्टी में आप अधाई है किस पार्टी का सदसी है क्योंकि बाउजन समाज पार्टी आपकी दोस्ती है इसलिए बाउजन समाज पार्टी का नाम ने ले रहा है हम भी उन्हीं बातों पे कह रहे हैं क्या ये सच नहीं कि जिस अतिक एहमत के खिलाब पीडिक परिवारों ने मुकदमा दर्ज कराया उसके परिवार के खिलाब वो समाजवादी पार्टी के दौरब पोसिक माफिया है और उसकी कमरबत लोने काल हवारी सर्थार ने किया है और फिर बेखेज़ दर्शी है इसी हाट को इस अलाबिया को मिट्टी में मिलागेंगे इस अलाबिया है इनको मिट्टी में मिलाने का काम करेंगे अपरादी आप क्या है ये चीज़ें नहीं हो सकादी आप क्या है यह तो आप कम जनते हैं आपको कहाना चाहिए था यह तो अब्यक्स मोगा हैं यह यह पेशेवर माफ्यार अपरादियों के सरपरस्त हैं और यह अधातार यही करकर रहा है इनके रग रग में अपराद भरा हुआ है अपराद के लगा इनके तो सिगा ही नहीं है सिर्फ यही नहीं जिस वक्त अतीग को उमेशपाल अपरहन मामले में उम्रकैत की सजा सुनाई गई योगी ने दोटू कहा था कि करमों की सजा तो सब को यहीं भुगतनी है बिना नाम लिए योगी ने अतीग पर किस तरह से तंच कसा था चलिए आपको सुनवाते हैं लेकिन अगर आप कोई कमजोर बच्चे को योगी किता की सिर्णे में लातेते हैं यह आपकी उप्लब्दी होगी अगर आपका बेतनी संबाद है और एक रसनात्मक और सकरात्मक स्वयोग आप इन बच्चों के लिए उप्लब्द करवा रहे हैं तो बच्चा आज जीवन आपको सम्मान करेगा अजयाँ का समय और वक्त ये किसी को बख़ता नहीं है याद रखना यह कर क्रमों आपको प्ल उसके रहते वह ही दे बी देता है बता भी देता है आप आप देख रहे होंगे नदर देशन भर में जो माविया पहले सत्ता को अपना सरप्रस्त मानते थे मानते थे कुछ नहीं और आस उनकी क्या दुर्गति हो रही है। कि किस इस्थि में पहुंच रहे हैं कैसे उनको सजा हो रही है कैसे उनकी सजा होने पर आज प्रदेश भर में और देश भर में तालिया बस्तिय लोग खुसाली मनाते हैं कि इस पापी को सजा होगा यह अच्छा होगा कि कि ओकते हैं जूकसी के जुटेगर भूग से हम एशे क्सी नुगसान नहीं पहुंचाया होगा जिस छेटर विसेश्य इसने क्यायं होगा कि लेकिन का पीडिक हर बेक्ति था इस बात को लेकर कि क्योंकि अत्याचारी है अन्याई है के और तो देखा आपने किस तरह से योगी ने तो ठान रखा है कि अतीक को बरबाद कर देना है और अतीक पर इसका असर साफ दिख रहा है अब आप बताईए आप इस खबर पर क्या कुछ राए रखते हैं कि अगेंगे और आपको जानए दर लग रहा है हमारा परिवार पूरी दर जभरबाद ओगया और एक सवाल कोी कर रहा था आप तो खाली रगला जा रहा है तो हमेश पर चाहिए तो हमेश पर बार जाय रहे हैं तो हम भी तो कह रहे हैं ना हम जेल में जेल जेल से कहाए है पपिता का पड़ा है!